Hello friends, welcome to Rojgar with Ankur Sharma. Friends, आज का जो हमारा टॉपिक है वो होगा Solar panel Orientation का, कि हमें Solar panel अगर इंस्टॉल करने हैं तो कौन सी डायरेक्शन में इंस्टॉल करना चाहिए जिससे कि हमारा मैक्सिमम Solar generation हो सके और हमारा सिस्टम बेस्ट इफेक्टिव सिस्टम बन जाए। तो इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं एक रिक्वेस्ट करूंगा, आपने अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को अगर पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर कर देना। दोस्तों, आज की वीडियो में सबसे पहले हम बात करेंगे साउथ डायरेक्शन की, कि साउथ डायरेक्शन जो मैं आपको अभी बता रहा था कौन सी डायरेक्शन में हमें पैनल को इंस्टॉल करना है, तो वो है साउथ डायरेक्शन। अब सबसे पहले तो यही याद रख लीजिए कि साउथ डायरेक्शन में इंस्टॉल करना है, मीन्स Solar panel का जो ओरिएंटेशन हमें रखना है वो साउथ फेसिंग रखना है, ठीक है। और उसके बाद साउथ फेसिंग क्यों रखना है ये मैं यहाँ पे आपको बताऊंगा, ठीक है। तो सबको याद हो गया, साउथ फेसिंग हमें Solar panel रखने हैं। जब भी हम Solar panel को इंस्टॉलेशन कराना चाह रहे हैं अपने घर पे या फिर कहीं ऑफिस में या फिर किसी इंडस्ट्री के अंदर, जहाँ भी इंस्टॉलेशन करा रहे हो, तो सबसे बेस्ट डायरेक्शन है साउथ डायरेक्शन, जो कि आप अपना मेजर कर सकते हो, ठीक है। डायरेक्शन मेजरमेंट तो आप कर ही सकते हो कंपास की हेल्प से। उसके बाद हम देखते हैं कि as in south direction maximum solar irradiance can be focused on the solar panel. यहाँ पे मैंने लिखा है कि Solar panel के ऊपर मैक्सिमम इरेडियंस आ सकती है। इरेडियंस का मतलब है कि सनलाइट पर स्क्वायर किलोमीटर भी बोल सकते हैं, मीटर स्क्वायर भी बोल सकते हैं, ठीक है। हम जैसा भी जो भी एरिया ले रहे हैं बेसिकली बोल सकते हैं solar energy पर स्क्वायर पर एरिया बोल सकते हैं, ठीक, डायरेक्टली। तो ये इरेडियंस होगी, सोलर इरेडियंस। तो ये सोलर इरेडियंस हमारी साउथ डायरेक्शन में अगर हम फेसिंग कर रहे हैं पैनल को तो सबसे ज़्यादा होगी। यहाँ पे देखिए मैंने डायरेक्शन इंडिकेट की हुई है। तो हमारा जो सन है वो सबको पता है ईस्ट से राइज करता है और वेस्ट में सेट होता है, सनसेट, ठीक है। तो ईस्ट से राइज करेगा और वेस्ट में जाएगा इस तरीके से, आपको समझ में आ पा रहा है। ईस्ट से यहाँ पे सनराइज होगा और साउथ को होते हुए कहाँ पे जाएगा ये, वेस्ट डायरेक्शन में। वेस्ट डायरेक्शन में जाके सनसेट हो जाएगा और रात हो जाएगी, ठीक है। अभी देखिए, अब सुबह में जब सूर्य यहाँ पे उदय हुआ, सनराइज हुआ, तो उस केस में आप क्या देखेंगे यहाँ पे कि सनराइज होने के बाद आपको इरेडियंस यहाँ पे मिलेगी अगर आप यहाँ पे साउथ फेसिंग डायरेक्शन रखे हैं तो। अब देखिए, अगर आपने इस टाइम पे तो सबको ऑलमोस्ट मिली जाएगी, आपने अगर यहाँ पे रखी है डायरेक्शन, अ, नॉर्थ फेसिंग तो क्या होगा, सौर जो हमारा सन है वो सन इस तरीके से इधर आएगा साउथ की तरफ, लेकिन आपने फेस कहाँ पे रखा हुआ है, नॉर्थ की साइड में। तो नॉर्थ की साइड में रखेंगे तो उससे इशू क्या आएगा, वो उसके बैक साइड में सनलाइट आएगी। तो बैक साइड में सनलाइट आएगी तो उतना सोलर इरेडियंस उसके ऊपर नहीं आ पाएगा, जिसकी वजह से Solar generation उतना अच्छा नहीं हो पाएगा। इलेक्ट्रिसिटी जनरेट हो रही है हमारी वो थोड़ी कम अमाउंट में होगी और बहुत कम अमाउंट में भी हो सकती है, क्योंकि अगर आपने एंगल पे भी डिपेंड करेगा वो किस एंगल पे आपने इसको पैनल को ओरिएंट किया हुआ है उस पर भी डिपेंड करेगा।
तो अगर आप यहाँ से कर रहे हैं साउथ की डायरेक्शन में तो आप देखेंगे साउथ की डायरेक्शन में आपको डायरेक्टली सनलाइट मिलेगी, एकदम 90 डिग्री परपेंडिकुलर मिलेगी एक तो सबसे पहली बात। दूसरी चीज़, आपको यहाँ पे मैक्सिमम सनलाइट मिल पाएगी। उसके बाद आप वेस्ट में भी जा रहे हैं तो जितना भी टाइम आप इस तरीके से वेरी घूमेंगे सनलाइट के साथ साथ, ठीक है, उसमें आप यही फील करेंगे कि मैक्सिमम सनलाइट जो हम पैनल के ऊपर दे सकते हैं वो इसी डायरेक्शन में दे सकते हैं। हाँ देखो एक चीज़ और है, आप कुछ लोग ये वैसे कोई सोचेगा नहीं, ये एक बेवकूफ़ी वाली बात है, लेकिन फिर भी मैं बता देता हूँ, क्योंकि सनलाइट हम डायरेक्शन चेंज नहीं कर सकते हैं, हमें पैनल की डायरेक्शन को ही चेंज करना पड़ेगा। ये नेचुरल चीज़ है तो ये तो साउथ से होते हुए ही जाएगा, जो इसका रेगुलर पाथ है उसी पे जाएगा। तो हमें क्या करना है, अपने पैनल को ही मॉडिफाई कर देना उस डायरेक्शन में जिधर हमें मैक्सिमम इरेडियंस मिल पाएगी। तो यहाँ पे मैंने ये लिखा हुआ है, in the morning time we are looking at the sun, it rises in the east and reaches to west, मतलब कि पूरब में उदय हो रहा है और वेस्ट में जाके सनसेट हो जा रहा है। और इवनिंग के टाइम पे ये कहाँ से होके जा रहा है, लेकिन वाया साउथ, साउथ से होके जा रहा है वेस्ट में। इसीलिए क्या है कि मैक्सिमम सोलर इरेडियंस हमारी कहाँ पे ज़्यादा मिलेगी, साउथ फेसिंग डायरेक्शन में। ठीक है दोस्तों, तो ये था हमारा आज का वीडियो। इस वीडियो को आप लोगों को अगर पसंद आए तो दोस्तों को शेयर कर देना, जिन लोगों के लिए भी ये अच्छी वीडियो हो सकती है। बाकी कोई डाउट है अगर वीडियो में तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, thank you.